तो आज मुझे mpokket का repayment ना करते हुए चार दिन हो चुके हैं। चार दिन मैंने ड्यू कर दिया अमाउंट को। अब मैं आपको दिखाता हूँ कितना पेनल्टी लगा है और क्या मेरे इफेक्ट पड़ा है इस पे, वो मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं एक्टिविटी पे जाऊँगा, मैंने यहाँ से ओपन कर लिया है mpokket एप्लीकेशन को और यहाँ पे देखोगे मेरा जो तेरह फरवरी की डेट थी और आज कितना सत्रह फरवरी हो चुकी है, जैसा कि आप ऊपर देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से मुझे तीन चार दिन हो चुके हैं एक्स्ट्रा। अभी मैं इधर आ चुका हूँ इस पर
और यहाँ पर आप देख सकते हो विद पेनल्टी चौदह सौ नवासी रुपये बन चुके हैं। वैसे जो मेरी एम आई है वो चौदह सौ चौवन रुपये की हर एम आई बनती थी। जो नीचे वाली एम आई है चौदह सौ छियासठ, इस पर भी एक दो दिन ड्यू कर दिया था तो इसकी भी चौदह सौ छियासठ हो गई थी। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि मुझसे कितना पेनल्टी लिया गया है।
तो मुझे चार दिन में पैंतीस रुपए की पेनल्टी लगी है, कोई ज़्यादा नहीं लगी। इस एप्लीकेशन की ये बहुत अच्छी बात है कि अगर आप अमाउंट ड्यू करते हो फिर भी आपसे बहुत कम पेनल्टी लगाई जाती है। तो मेरा चौदह सौ चौवन का था एक एम आई, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा जो अभी टोटल हो चुका है चौदह सौ नवासी रुपये माइनस चौदह सौ चौवन रुपये एंड पैंतीस रुपये पेनल्टी बन रही है, ठीक है। तो हम इस अमाउंट को पे करना चाहते हैं, मेरे पास पैसे नहीं थे इसलिए मैं नहीं कर पाया, ठीक है। तो अब मैं पे नाउ पे क्लिक करूँगा, लेकिन उससे पहले आपको जाना है गूगल प्ले स्टोर पे। यहाँ पर आपको mpokket सर्च कर लेना होगा। जैसे आप mpokket सर्च करोगे तो यहाँ पर आपको पहले mpokket एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना होगा। और अगर आप इससे भी ज़्यादा अच्छे एप्लीकेशनों से लोन लेना चाहते हो तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उन एप्लीकेशन पे ज़रूर अप्लाई करें लोन के लिए, आपको कम सिविल स्कोर पे अच्छा लोन अमाउंट मिल सकता है। और अगर आप ट्रेडिंग वगैरह करना चाहते हो, demate account वगैरह खोलना चाहते हो, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हो फ्यूचर के लिए, तो उन एप्लीकेशनों के भी अच्छे अच्छे एप्लीकेशनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। यहाँ पर हमारा mpokket एप्लीकेशन अपडेट हो चुका है, हम यहाँ से इसे ओपन कर लेते हैं। जैसे हम ओपन करेंगे ये वाला इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर अभी जो मेरी अवेलेबल क्रेडिट लिमिट है टेन थाउजेंड है, टोटल ग्यारह हज़ार की है। लेकिन जो अभी हमारा बचा हुआ है, हम एक्टिविटी पे जाके ये जो हमारा ड्यू अमाउंट चल रहा है उसको भी हम पे करके देखते हैं कि कितनी मेरी लिमिट इंप्रूव होती है। तो हम यहाँ से पे पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आप चाहो तो यहाँ पर क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हो। उसके बाद आपको यूपीआई ऐपों का भी इंटरफेस यहाँ मिल जाएगा। आप चाहो तो यहाँ से यूपीआई ऐप सिलेक्ट कर सकते हो, नहीं तो आप यूपीआई आईडी डाल के भी यहाँ से पेमेंट कर सकते हो। तो फॉर एग्जांपल हम फ़ोन पे सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे हम फ़ोन पे को सिलेक्ट करेंगे ये वाला इंटरफेस आ जाएगा। अब आप जिस भी ऐप को सिलेक्ट करना चाहो उसे कर लेना। हमने यहाँ पे फ़ोन पे को कर लिया है। एंड उसके बाद जो टोटल अमाउंट है विद चार्जेस, कुछ चार्जेस लगते हैं, ठीक है, दो रुपये तीन रुपये, उसके बाद ये अमाउंट आपका बन जाएगा। आप जिस बैंक से पेमेंट करना चाहते हो उसको सिलेक्ट करके यहाँ नीचे पे पे क्लिक कर देना। जैसे आप पे पे क्लिक करोगे यहाँ ब्लैक स्क्रीन होगी, आपको अपना यूपीआई पिन डालना है। जैसे आप पिन डालोगे यहाँ पर कनेक्टिंग कनेक्टिंग सिक्योरली लिख के, और यहाँ पर जो हमारा पेमेंट है वो सक्सेसफुली हो चुका है। हम नीचे डन कर देंगे और हम आ जाएंगे mpokket के यूज़र इंटरफेस पे। यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुल, नीचे डन करेंगे। अभी हम यहाँ पर मेरी लिमिट बढ़ भी सकती है और घट भी सकती है, कुछ पता नहीं है। तो हम आते हैं इधर और यहाँ पर देखोगे मेरी जो लिमिट है वो टोटल बारह हज़ार की हो चुकी है। मैं यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेता हूँ।
यहाँ पर देख सकते हो मैं बारह हज़ार पे पहुँच पहुँच चुका हूँ। अभी मैंने न तो कुछ ले रखा है, अब मेरी सारी एम आई क्लियर हो चुकी हैं इसमें। और अब आप इस अमाउंट को ऑन पेमेंट में भी कर करके ले सकते हो। ऑन पेमेंट का बहुत ज़्यादा लॉस होता है, आपको हर बार एक ही बार में पेमेंट करना पड़ता है। लेकिन अगर आप इसमें डिटेल में वीडियो देखना चाहते हो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आपको एम आई वाले ऑप्शन पे जाते हो तो यहाँ पर आप एम आई में ले सकते हो। जैसे हम बाइक लेते हैं, मोबाइल लेते हैं फाइनेंस पे, और हर महीने एम आई देनी पड़ती है, उसी तरीके से आप एम आई पे क्लिक करके यहाँ पर जितना भी अमाउंट लेना चाहते हो, दस हज़ार से ज़्यादा अभी आप नहीं ले सकते हो, दो हज़ार आपको छोड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे दस हज़ार पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट टर्न टर्न पे क्लिक करना होगा। यहाँ पर आप कितने मंथ के लिए लेना चाहते हो, अगर बारह मंथ के लिए लेना चाहते हो तो इस पर क्लिक करना है। बारह मंथ में आपको दस हज़ार छियासठ रुपये पर मंथ की किस्त बनेगी। अगर आप इसे लेते हो तो आपका कितना अमाउंट बनेगा वो भी आप देख लीजिए यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको एक साल में इतना अमाउंट पे करना पड़ेगा, बारह हज़ार सात सौ बानवे रुपये। अब आप सोच रहे हो कि बारह हज़ार मिल रहे हैं और सात सौ बानवे रुपये एक साल में जा रहे हैं तो कौन सी बड़ी बात है, इतना तो हम कर ही सकते हैं। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, हमें मिल कितना रहा है, दस हज़ार रुपये अकाउंट में। मतलब हमने दस हज़ार के लिए अप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है, और बारह हज़ार सात सौ बानवे रुपये इनको देने पड़ रहे हैं। तो आपको लग रहा होगा कि यहाँ पर हमें सिर्फ और सिर्फ सत्ताईस सौ बानवे रुपये एक्स्ट्रा लग रहे हैं। नहीं, ऐसा भी कुछ नहीं है। अभी आप देखोगे तो आपकी आंखें और आपकी गर्लफ्रेंड की आंखें फटी रह जाएंगी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, रिक्वेस्ट लोन पे क्लिक करेंगे। समथिंग आपसे पाँच हज़ार रुपये लगेंगे एक्स्ट्रा अगर आप बारह मंथ का सिलेक्ट करते हो यहाँ पे, तो अभी आपको पता पड़ जाएगा। देखोगे यहाँ पर टोटल लोन अमाउंट दस हज़ार का है और यहाँ पर ये चार्जेस वगैरह तेरह सौ बीस रुपये ये लगेंगे, तीस रुपये ये लगेंगे। अमाउंट टू बी डिस्बोर्स, ये अमाउंट आएगा आपके बैंक अकाउंट में छियासी सौ पचास। इंटरेस्ट बिफोर ड्यू डेट, मतलब इतना आपका इंटरेस्ट बनना है सत्ताईस सौ पचासी रुपये। टोटल अमाउंट पेबल आपको इतना पे करना पड़ेगा, जैसा मैंने आपको बताया था, टोटल पे करना पड़ेगा। बैंक में इतना आएगा छियासी सौ पचास माइनस, यहाँ पर मैं इसको करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर बारह हज़ार सात सौ बानवे रुपये हमें टोटल पे करना है ये वाला, और यहाँ पर इतना अमाउंट में अकाउंट में आएगा छियासी सौ पचास रुपये। आप देख सकते हो यहाँ पे छियासी सौ पचास मैंने माइनस किया, इकतालीस सौ बयालीस रुपये आपसे एक्स्ट्रा लगेंगे एक साल में। इतना आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा एक साल में अमाउंट, दस हज़ार पे नहीं, इतना अमाउंट आपके बैंक में आएगा। तो ये एप्लीकेशन मुझे थोड़ा ज़्यादा इंटरेस्ट लग रहा है, लेकिन मैं जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए आप उन पे अप्लाई करना, उन पे आपको अच्छा लोन अमाउंट कम इंटरेस्ट पे मिल सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इस एप्लीकेशन में लोन ले भी नहीं पा रहा हूँ, अगर मैं चाहूँ तो चाह के भी इस अमाउंट को बैंक में नहीं ले पाऊँगा। अब आपको वो प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी, लेकिन मुझे आ रही है। मैं यहाँ पे अकाउंट वाले ऑप्शन में जाऊँगा तो यहाँ पर क्या प्रॉब्लम आ रही है, ये जो मेरा H D F C bank इसमें लिंक है, वेरीफाइड है, ये अकाउंट ही मैंने बंद करवा दिया है। बैंक में जाके मैंने ये अकाउंट बंद करवा दिया, क्योंकि इसमें ना पर मंथ हज़ार बारह सौ रुपये कटते रहते थे, माइनस में जाते रहते थे।
और अगर मैं पाँच हज़ार नहीं रखता हूँ तो ऐसा ही होता था, लेकिन मेरे पास पाँच हज़ार रहते भी नहीं थे, तो इसलिए तो मैंने अब ये बंद करवा दिया है। और अब मैं इसमें पैसे न तो ले सकता हूँ और न दे सकता हूँ। और मैं इसको यहाँ से डिलीट कर रहा हूँ तो डिलीट भी नहीं हो रहा, जिससे मैं दूसरा बैंक अकाउंट लिंक कर सकूँ और mpokket के पैसे उसमें ले सकूँ। तो ये मैंने पचास सौ बार इनसे रिक्वेस्ट कर चुका हूँ mpokket वालों से। अगर ये mpokket वाला कोई वीडियो देख रहा है तो सालों देख लो, ठीक है, हमें क्या प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। बिकॉज हम पचास ईमेल तो आपको कर चुके हैं, लेकिन आपको घंटा फ़र्क पड़ नहीं रहा है उसमें। तो ये सब हम कर चुके हैं, कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा। यहाँ पर मैं कोई दूसरा बैंक अकाउंट लिंक कर रहा हूँ, ऐड न्यू बैंक अकाउंट पे क्लिक करके, तो इस तरीके से सारे बैंक अकाउंट ये रिजेक्ट कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल मैंने बैंक ऑफ इंडिया का किया, वो भी रिजेक्ट कर दिया, बैंक ऑफ बड़ौदा का किया, वो भी रिजेक्ट कर दिया, एस बी एम का किया, वो भी रिजेक्ट कर दिया, पेटीएम पेमेंट बैंक का किया, वो भी रिजेक्ट कर दिया। मेरे पास बहुत सारे बैंक अकाउंट हैं जीरो बैलेंस वाले, सारे बैंक अकाउंट इनने रिजेक्ट कर रखे हैं मेरे, ठीक है। तो मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि मैं चाह के भी इस बैंक अकाउंट में ये पैसे नहीं ले सकता हूँ जो हमें बारह हज़ार की लिमिट है। अगर ये mpokket वाले मेरी सुन लें तो ज़रूर मैं ले सकता हूँ।